आज के हिंदी विषय का टॉपिक है हिंदी के वर्ण। क्या है हिंदी के वर्ण? भारत के संविधान में हिंदी को राजभाषा होने का सम्मान दिया गया है। अतः हिंदी को सही ढंग से लिखने के लिए व्याकरण का ज्ञान होना आवश्यक है। हिंदी को शुद्ध रूप से लिखने के लिए किसका ज्ञान होना आवश्यक है? व्याकरण का। व्याकरण के कितने विभाग होते हैं? तीन होते हैं। पहला होता है वर्ण, दूसरा होता है शब्द, तीसरा होता है वाक्य। तो आज हम वर्ण के बारे में पढ़ेंगे, वर्ण यानी कि अक्षर के बारे में। वर्ण भाषा की सबसे छोटी इकाई होती है। वर्ण जो होती है, भाषा जो हमारी होती है, जिसके माध्यम से हम अपने विचारों को दूसरों तक पहुंचाते हैं, हम दूसरों के विचारों को समझते हैं, उसकी वह सबसे छोटी इकाई होती है। वर्ण के टुकड़े नहीं किए जा सकते हैं। इन्हें अक्षर अथवा मूल ध्वनि भी कहते हैं। वर्ण का दूसरा नाम क्या है? अक्षर अथवा मूल ध्वनि। चित्रों को देखिए और समझिए। पहले क्या लिखा है? चा, आधा चा, आ, आधा माँ आधा माँ, छोटा, आधा चा, छोटा। क्या हो गया? चम्मच। फिर लिखा आधा का, छोटा, आधा माँ, छोटा, आधा ला, छोटा। क्या पूरा मिलके हो गया? कमल। चम्मच एवं कमल शब्द कई ध्वनियों के मेल से बने हैं। ये ध्वनियाँ इतनी छोटी हैं कि अब इनके टुकड़े नहीं किए जा सकते हैं। किए जा सकते हैं, नहीं किए जा सकते। इन ध्वनियों को ही क्या कहते हैं? वर्ण। आइए देखते हैं वर्ण की परिभाषा क्या है। वह छोटी सी छोटी ध्वनि जिसके टुकड़े नहीं किए जा सकते हैं, वर्ण कहलाती है। भाषा के समस्त वर्णों के निश्चित एवं क्रमवार समूह को वर्णमाला कहते हैं। अगर कोई पूछता है कि वर्णमाला किसे कहते हैं तो भाषा के समस्त वर्णों के निश्चित एवं क्रमवार समूह को वर्णमाला कहते हैं। अब आ गया आपका वर्णों के प्रकार। वर्ण दो प्रकार के होते हैं, नंबर एक होता है स्वर, नंबर टू होता है व्यंजन। अब स्वर वर्ण कौन से होते हैं? छोटा से अ तक जितने भी वर्ण होते हैं वो स्वर होते हैं, जिनकी संख्या ग्यारह होती है। कितनी होती है? ग्यारह। छोटा से अ तक के जितने वर्ण होते हैं स्वर होते हैं, इनकी संख्या ग्यारह होती है। उसके बाद में आ जाता है व्यंजन। का से हा तक जितने भी वर्ण होते हैं व्यंजन वर्ण होते हैं। का से हा तक जितने वर्ण होते हैं व्यंजन वर्ण होते हैं, इनकी संख्या तैंतीस होती है। Thank you.